Hello Everyone, इस वीडियो में हम class 4 की EVS worksheet number 108 B करेंगे। डेट है इसकी 8 नवंबर 2021 और ये आपकी टेक्स्ट बुक लुकिंग अराउंड के unit 7 from the window से ली गई है। सो चलिए शुरू करते हैं। सो नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लीजिएगा। बच्चों, हमारा देश भारत विविधताओं यानी डाइवर्सिटीज़ का देश है। विविधता का मतलब है कि आपको यहाँ हर राज्य में अलग-अलग प्रकार की भाषाएँ, पोशाकें व त्यौहार देखने को मिल जाते हैं। मतलब भारत में ऐसा लगता है कि एक ही राज्य ना पूरी एक मिनी कंट्री है, क्योंकि एक ही राज्य में अगर आप पूरे भारत में 28 राज्य हैं, हर राज्य में जाएँ, हर राज्य में देखें तो अलग-अलग खान पान, अलग-अलग बोली आपको देखने को मिलेगी, त्यौहार भी अलग-अलग होते हैं। लेकिन इतनी विभिन्नता हो, होते हुए भी हम सभी एक हैं और एक दूसरे की संस्कृति का आदर करते हैं। इसे ही कहते हैं अनेकता में एकता। ठीक है, इतना सब होने के बावजूद भी हम सब मिलजुल कर रहते हैं। बच्चों, आज हम भारत से जुड़ी विविधताओं के बारे में जानेंगे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। प्रश्न एक है, बच्चों विभिन्न राज्यों में रहने वाले लोगों की विभिन्न पोशाकें होती हैं जो वहाँ की संस्कृति को दर्शाती हैं। नीचे आपको विभिन्न पोशाकों के चित्र दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से संबंधित राज्यों के नाम अपनी कॉपी में लिखिए। देखिए कितनी अलग-अलग टाइप्स की ड्रेसेस हैं, है ना। तो देखिए गुजरात, गुजरात की ड्रेस ये सेकंड नंबर वाली है, तो मैंने गुजरात के ऊपर दूसरा नंबर डाल दिया। देखो गुजरात के ऊपर मैंने 2 क्यों लिखा है, क्योंकि इससे ये पता चल रहा है कि ये जो दूसरे नंबर वाली पिक्चर है वो गुजरात से रिलेटेड है, इसलिए मैं इनके ऊपर ऐसे नंबरिंग करती जा रही हूँ। आप भी ऐसे ही नंबरिंग कर सकते हैं। हरियाणा, हरियाणा की चौथी वाली ये जो पोशाक है ये हरियाणा की है। राजस्थान के ऊपर 3 मैंने लिखा है, यानी ये वाली जो है ये राजस्थान की पोशाक है। पश्चिम बंगाल पे मैंने 5 लिखा है क्योंकि ये पश्चिम बंगाल की पोशाक है। और केरल की पोशाक है 7वीं, यानी ये वाली देखिए धोती है ना। कश्मीर की पोशाक 6वीं है, आपने देखी होगी कश्मीर। और असम की पोशाक पहली वाली है, ये असम की है। ठीक है, तो गुजरात के ऊपर 2, हरियाणा का 4, राजस्थान का 3, पश्चिम बंगाल का 5, केरल का 7, कश्मीर की 6वीं पिक्चर, पिक्चर और असम की पहली। ठीक है, इस तरीके से आप लोग लिख लेंगे। दूसरा प्रश्न है बच्चों, पोशाकों की तरह ही और भी बहुत सी विभिन्नताएं अलग-अलग राज्यों के लोगों में पाई जाती हैं। अब आप अपने अध्यापक या अध्यापिका की सहायता से नीचे दी गई तालिका को पूरा करने में मदद कीजिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है आपका। ये देखिए, अब यहाँ पर आपको इतने सारे राज्य दिखा रखे हैं। इन सब राज्यों की राजधानी, लोकप्रिय त्योहार, भाषा और मशहूर व्यंजन, यानी जो भोजन उधर चलता है, जो भाषा वहाँ बोली जाती है, जो त्योहार वहाँ का बहुत प्रसिद्ध है और जो राजधानी है उस राज्य की, वो सब आपको यहाँ पर बताना है। तो पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है, वहाँ पर लोहड़ी एक लोकप्रिय त्योहार है और प-, भाषा पंजाबी बोली जाती है। मशहूर व्यंजन है मक्के की रोटी और सरसों का साग। ठीक है, ये देख लीजिए।
ये ना अलग अलग है, यहाँ तक है पहले वाले का, पंजाब का इतना है, ठीक है ना। चलिए अब आगे है आपका गुजरात। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, लोकप्रिय त्योहार नवरात्रि और भाषा गुजराती बोली जाती है, मशहूर व्यंजन है खमन ढोकला, ठीक है। फिर केरल, केरल का जो राजधानी है वो है तिरुवनंतपुरम, लोकप्रिय त्योहार है ओनम, भाषा है मलयालम और मशहूर व्यंजन है अप्पम। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई, लोकप्रिय त्योहार है गणेश चतुर्थी, भाषा है मराठी और मशहूर व्यंजन है पाव भाजी। पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, यहाँ का लोकप्रिय त्योहार है रथा यात्रा, भाषा है इधर की बंगाली और मशहूर व्यंजन है मिष्टी डोई। फिर आती है राजस्थान की बात, जिसके राजधानी है जयपुर, लोकप्रिय त्योहार है तीज, भाषा है राजस्थानी और मशहूर व्यंजन है गट्टे की सब्जी, बाजरा की रोटी। तो देख लीजिए आप लोग, मशहूर व्यंजन थोड़े छोटे में लिखे हुए हैं, तो अगर आपको देख नहीं रहे होंगे तो देखो मैंने जूम कर दिया, अब आपको अच्छे से देख रहे होंगे, ठीक है। तो देख लीजिए ये सारी भाषाएं हैं, ये मशहूर व्यंजन हैं, लोकप्रिय त्योहार हैं और ये राजधानी है इन राज्यों की, ठीक है। उसके बाद आपकी एक एक्टिविटी है, किसी भी एक राज्य से संबंधित त्योहार का चित्र बनाइए और अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। तो किसी भी राज्य से संबंधित उसका जो त्योहार है उसका आपको चित्र बनाना है। इसे करने से पहले अगर आप स्टोरी टेलिंग कंपटीशन में हिस्सा लेना चाहते हैं, जो कि हमारे चैनल माइंड बूस्टिंग कंपटीशन पर हो रहा है, तो इस कंपटीशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दे दी जाएगी। साथ ही साथ अगर आप खुद का youtube channel banana चाहते हैं तो उसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। दो वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। देखिए स्टोरी टेलिंग कंपटीशन की वीडियोस आप 14 नवंबर की शाम तक भेजते हैं, इवनिंग तक भेज दें तो बेटर रहेगा, क्योंकि 15 नवंबर को हम सारी वीडियोस अपलोड कर देंगे। और एक और चीज़ कि स्टोरी टेलिंग कंपटीशन में प्राइजेस भी हैं और कंपटीशन बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से हिस्सा लीजिए इसमें, ठीक है। एक्टिविटी देख लेते हैं। किसी भी एक राज्य से संबंधित त्योहार का चित्र बनाइए और अपने अध्यापक या अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। ये एक्टिविटी मैंने आपको बताई थी। इस एक्टिविटी से रिलेटेड आप देखो पंजाब के लोहड़ी का ये चित्र बना देंगे और पंजाब का लोहड़ी लिख देंगे। इस तरीके से आप इस एक्टिविटी को पूरा कर सकते हैं। यहीं पर आज की कार्यपत्रिका समाप्त होती है, देख लीजिए। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।